बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो फिर तो आज मैं आपके लिए बहुत ही लजीज और हेल्दी besan ke laddu की recipe लेके आया हूँ। उसको बनाने के बहुत से तरीके, लेकिन मैं आपके लिए वो तरीका लाया हूँ जो सबसे आसान और पहली ही दफ़ा बनाने में आप इतना परफेक्ट इंशाल्लाह लड्डू बना सकेंगे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर हमें चाहिए पौना कप घी का, ठीक है, क्योंकि डेढ़ कप हमने बेसन लेना है। तो बेसन से घी जो है वो आपने हाफ यूज़ करना है, ठीक है। इसको हम पिघला लेंगे और उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे बेसन। बेसन इसमें आपने डेढ़ कप यूज़ करना है और एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि बेसन अच्छी क्वालिटी का हो। अच्छी क्वालिटी का बेसन वो होता है जिसमें से आपको दाल की शानदार सी खुशबू आए, ठीक है। मिलावट वाला जो है वो बिल्कुल भी फ्लेवर आपको नहीं देगा। कोशिश करिएगा बेसन आप वहाँ से खरीदें जो दुकानदार ख़ुद पिसवाता है, ठीक है, वहाँ से आपको अच्छी क्वालिटी मिल जाएगी। या किसी ब्रांड का यूज़ कर लें, ठीक है, वो भी अच्छा होता है। अब आपने यहाँ पे लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर इस बेसन को इस घी में अच्छे से पकाना है, ठीक है। थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर लेंगे। आ, अच्छे से पकाने का मतलब ये होता है कि इसको पकाते पकाते आपको एक शानदार सी भुनी सी खुशबू आनी शुरू हो जाए। ये जल्दी नहीं आएगी, इसमें आपको कोई बारह से पंद्रह मिनट लग जाएंगे, लेकिन आपने इसको पकाना ज़रूर है। थोड़ा सा इसमें इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे और पकाते पकाते ही देखिएगा ये बहुत फ्लफ़ी सा आपको फील होगा और बहुत ही एक अच्छी सी इसकी आपको महक आना शुरू हो जाएगी। जब तक आपको खुशबू आना शुरू नहीं होती तब तक आपने इसे पकाना है, लेकिन फ्लेम मीडियम या हाई नहीं होना चाहिए। उससे क्या होगा कि ये जल सकता है आपसे, आपको एकदम से समझ नहीं आनी। उसके बाद फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया। जब खुशबू आना शुरू होगी तब इसमें मैं चीनी ऐड कर रहा हूँ, पिसी हुई एक कप, ठीक है। एक कप चीनी इसमें नॉर्मल है, अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप सवा कप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मली एक कप इतनी मटेरियल में काफ़ी होती है। फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया। अच्छे से इसको करूँगा मिक्स। इस चीनी की वजह से ये गाढ़ा भी हो जाएगा, थिक भी हो जाएगा और इसमें थोड़ी सी ना लेसपन भी आ जाएगी, जिससे ये अच्छे से चिपक सकेगा, ठीक है। मतलब कि हम इसके लड्डू बना सकेंगे। अच्छे से इसको हम इस तरह मिक्स कर देंगे और मिक्स कर देने के बाद हमने इसी बर्तन के अंदर या किसी भी और बर्तन के अंदर इसको फैला के रख देना है ताकि ये ठंडा हो सके, ताकि हम बाद में इसके लड्डू बना सकें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से भी एक इनाम होता है। तो ये recipe ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट के अंदर तैयार हो जाती है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। जब ये ठंडे हो जाएंगे तब आपने इस तरह से एक थोड़ा सा इसका मटेरियल पकड़ के अच्छे से पहले इसको मुट्ठी से दबाना है ताकि इसके जो क्रैक्स वगैरह वो निकल जाएँ। उसके बाद इसका आप ये बॉल बना लें। उसके बाद इसको ड्राई फ्रूट से हम गार्निश करेंगे। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें दूसरे मातम खानों में। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, जान सर को इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।